हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा कि एआई व नेचुरल गर्भाधान के साथ ये दो इंजेक्शन लगा लो और आप अपनी गाय भैंस को पक्का गर्भ ठहरा लो। बहुत इस तरह के कमेंट्स आते हैं कि सर हमारी गाय भैंस है वह गर्भ नहीं ठहर रही है, तो इसके लिए हम जब गर्भ जो टेक्नीशियन है वह भी बार बार इस तरह कमेंट्स करते हैं कि सर जब एआई करते हैं या जो नेचुरल करवाते हैं तो उनके साथ कौन से इस तरह के इंजेक्शन लगा देने चाहिए या लगवा देने चाहिए जिससे कि हमारी जो गाय भैंस हैं वह आसानी से गर्भ ठहर जाए। तो आज की वीडियो के अंदर मैं आपको उन दो इंजेक्शन के बारे में बताऊंगा। यदि वह इंजेक्शन यदि आप अपने पशुओं में यदि आप लगवा लेंगे, लेकिन जिस तरह की कंडीशन होती है उस तरह की स्थिति में यदि आप लगाएंगे तभी आपको सबसे अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। कैसे लगाना चाहिए, कितनी डोज देनी चाहिए, उसके बाद में दो के बाद में एक तीसरा इंजेक्शन कब लगाना चाहिए, आज की वीडियो के अंदर आपको डिटेल से बताया जाएगा। वीडियो जरूर लंबी होगी लेकिन स्किप करे में देखना, पूरा देखना। चैनल पर नए जुड़े हैं सब्सक्राइब और साथ में बेल आइकन जरूर दबा लें। देखो, बहुत इस तरह की जो गाय भैंस हैं वह सबसे ज़्यादा रिपीट होती हैं। यदि आपकी गाय भैंस बार बार रिपीट होती है तो उसमें देखना चाहिए कुछ ना कुछ तो इस तरह की दिक्कत है। लेकिन बहुत पशुपालक हैं जो कहते हैं कि सर हम हमारे पशु के समय समय पर डिवर्मिंग कराते हैं, अच्छा मिनरल मिक्सर पाउडर भी देते हैं, साथ में किसी तरह की कोई हार्मोनल डेफिशिएंसी हो बॉडी के अंदर तो उन पशुओं को कुछ इस तरह का पाउडर भी हम पशु को खिलाते हैं, पशु की अच्छी डाइट देते हैं, फिर भी हमारा पशु बार बार रिपीट हो रहा है, गर्भ नहीं ठहर रहा है, तो उस तरह के केस में आप प्रयोग कर सकते हैं। एक हमारे पशु में किसी भी तरह का कोई भी इन्फेक्शन नहीं है, बच्चेदानी में इन्फेक्शन नहीं है, फिर भी पशु गर्भ नहीं ठहरा है, तो उस तरह के केस के अंदर भी आप ये इंजेक्शन लगाएंगे, बेटर रिजल्ट देखने को मिलेगा। यदि आपके पशु में इन्फेक्शन है, पायोमेट्रा है, मेट्राइटिस है, गर्भाशय में सूजन है या उनसे मवाद आ रही है, पस आ रही है, तो आप उस तरह के केस के अंदर आप रिजल्ट नहीं में ले पाएंगे। उस केस को हल करने के लिए पहले आप उसकी बच्चेदानी की सफाई करवानी होगी, उसका इन्फेक्शन दूर करना होगा। यदि इन्फेक्शन आपको लग नहीं रहा है, आपका पशु सही है, आपका वेटरनरियन यदि या एआई टेक्नीशियन जब भी यही करता है तो वो बताता है कि कोई दिक्कत इस तरह की नहीं है, फिर यदि पशु रिपीट हो रहा है तो आपको उस तरह का जो इंजेक्शन है वो लगाने चाहिए। या यदि आपका पशु फर्स्ट पर हीट में आया है, यदि आपको कोई दिक्कत ना हो तो भी आप उनका प्रयोग फर्स्ट हीट में आने के दौरान भी आप उनका प्रयोग कर सकते हैं, कोई भी दिक्कत पशु में देखने को नहीं मिलेगी, बट आपके पशु में अच्छा रिजल्ट मिलेगा। क्या करेंगे पशु में किसी भी तरह की यदि डेफिशिएंसी है उनको दूर करेंगे, साथ में पशु की कंसेप्शन रेट, कंसीव की कैपेसिटी आपके पशु में ज़्यादा बनाएंगे, साथ में जो ओव्यूलेशन की जो प्रक्रिया है डिलेड होती है उनको सही समय पर कराएंगे, ताकि आप जब भी एआई करवाते हैं या नेचुरल गर्भाधान करवाते हैं तो आपके पशु में रिजल्ट अच्छे देखने को मिले।
एक बात का आपको ज़रूर ध्यान में रखना है कि आप एआई जो एआई वर्कर हैं या वेटरनेरियन हैं जो एआई करते हैं, वह अच्छे जिसकी मॉडलिटी अच्छी हो उस तरह की स्ट्रा का प्रयोग आप करें। जिस एरिया में आपको अच्छी स्ट्रा मिलती है, जिसका रिजल्ट अच्छा है या जिनकी देखभाल आप सही करते हैं, जार में आप प्रॉपर मात्रा में एल एन टू रखते हैं, तो आप यदि फिर यदि आप उनको प्रयोग करेंगे पशु में ये इंजेक्शन लगा करके सबसे अच्छा बेनिफिट देखने को मिलेगा। आजकल बाज़ार में बहुत इस तरह के स्ट्रा हैं जो डुप्लीकेट आते हैं, उनसे इतना बेटर रिजल्ट देखने को नहीं मिलता। तो पहले आप स्ट्रा की जांच करके आप अपने पशु में या एरिया में अपने अच्छे जो वेटरनेरियन हैं जिनसे अच्छा रिजल्ट मिलता है, जिनका एआई का अच्छा रिजल्ट है, उनसे आप सलाह ले सकते हैं कि आपको कौन सी स्ट्रा का अच्छा रिजल्ट मिलता है या जिसका मॉड्यूलिटी अच्छी है उसका प्रयोग आप करें। मैं कह रहा हूँ कि आपकी गाय भैंस बार बार रिपीट ही नहीं होगी जो। तो आपको करना क्या है, जैसे यदि आपकी गाय भैंस हीट में आती है, जैसे आज आपकी गाय भैंस हीट में आई, आपको कब कराना चाहिए, हीट में आने के बाद में आपको जैसे 12 से 24 घंटे के अंतराल के बाद में आपको जैसे आप एआई करते हैं या नेचुरल करवाते हैं, गर्भाधान करवाते हैं, तो उस स्थिति में आपको जो इंजेक्शन आता है, जो एक इंजेक्शन आता है उस इंजेक्शन का प्रयोग कर सकते हैं। जिस प्रकार से इंटास का आता है नोवीजेक इंजेक्शन, ये नोवीजेक इंजेक्शन आप उस तरह के केस के अंदर आप ज़रूर प्रयोग करें, क्योंकि इसके अंदर साल्ट आता है keto buffered phosphorus inosine and sodium pyridinate. ये इंजेक्शन पशुओं में बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। जिन पशुओं में कई बार इस तरह की जो फास्फोर्स, ये क्या करता है कि पशु में कंसेप्शन रेट को बनाता है, कंसीव रेट आपके पशुओं को बढ़ाता है, गर्भ ठहराने में पशुओं में इसका बहुत बड़ा रोल होता है। इसके अंदर दो सीसी आती है, एक में 30 एम एल, एक में 20 एम एल, तो आप इन दोनों को आप मिक्स कर लेना है। मिक्स करके जो 50 एम एल की एक वाइल बनती है, तो 25 एम एल आप जब ए आई व नेचुरल करते हैं उस समय आप उस पशु को 25 एम एल इंट्रामस्कुलर गर्दन में लगा दें और दूसरे दिन आप 25 एम एल उस पशु को लगा दें। ये इंजेक्शन लगातार दो दिन आप अपनी गाय भैंस को ज़रूर लगा देना चाहिए यदि आपके पशु में। और जब आप ए आई व नेचुरल कर रहे हैं उस समय आप जो बुसेरेलिन एसीटेट साल्ट का इंजेक्शन है वह इंजेक्शन भी उस पशु को लगा देना चाहिए। जिस तरह से ये गायनारिच इंजेक्शन आता है जिसके अंदर साल्ट आता है बुसेरेलिन, ये इंजेक्शन अढ़ाई एम एल, अढ़ाई एम एल से ज़्यादा आपको ये इंजेक्शन नहीं लगाना है, जो कि मैंने कई वीडियो में बताई है। बुसेरेलिन साल्ट का कोई भी इंजेक्शन हो, जिस तरह से रिसेप्टाल हो, जिस प्रकार से एसोर्ड इंजेक्शन हो, गायनारिच हो, अदर कंपनी का भी आते हैं, उनमें से कोई सा भी आप एक इंजेक्शन अढ़ाई एम एल इंट्रामस्कुलर लगा दें। और जब आप ए आई कर रहे हैं तो ये इंजेक्शन लगा दिया जब एक ए आई करते समय, और एक ए आई आप उसकी कब करें, चार से छः घंटे बाद में एक बार और ए आई कर दें।
बहुत ही अच्छा रिजल्ट पशु में देखने को मिलेगा। बहुत इस तरह की जो हमने डेयरी फार्मर हैं उनमें इस तरह का प्रयोग करके देखा और बेटर रिजल्ट पशु में पाया है। तो ये इंजेक्शन भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और साथ में आपको क्या करना है कि जैसे यदि छः दिन हो जाए, पाँच से छः दिन बाद में आपको इंजेक्शन एक ड्यूराप्रोजिन और लगा लेना है। यदि आप अपने पशु में यदि बेनिफिट अच्छा रिजल्ट लेना चाहते हैं, कई बार क्या होता है कि पशु का जो एस्ट्रोजन हार्मोन है उस वक्त थोड़ा डाउन नहीं हो पाता है या हार्मोन का बैलेंस है वह बॉडी में सही नहीं बना रहता है, जिसकी वजह से क्या करते हैं कि पशु 20-25 दिन बाद में रिपीट हो जाते हैं। या तो उस तरह के केस से बचने के लिए आप जो ये Duraprogen injection आता है एआई व नेचुरल के छः दिन बाद में आपको ये दो से तीन एम एल, कम वजन है तो दो एम एल, ज़्यादा वजन है तो तीन एम एल इंट्रामस्कुलर ये इंजेक्शन उस गाय या भैंस को ज़रूर लगवा लेना चाहिए। आपकी गाय भैंस में सबसे ज़्यादा बेनिफिट देखने को मिलेगा। लेकिन जब भी यदि आप अपने पशु को समय क्या करना है, ये कराने के बाद भी आप अपने पशु को मिनरल मिक्सर जो पाउडर आता है वह कंटिन्यूटी देते रहना है 50 ग्राम, वह अपने पशु को उठाना नहीं है। संतुलित आपको डाइट देनी है, अच्छा पशु को हरा चारा, सूखा चारा जो भी यदि आप मिक्स करके आपके एरिया में उपलब्ध होता है वह आप अपने पशु को देते रहें। ये दो से तीन इंजेक्शन आप चाहे फर्स्ट लिस्ट में आए या दो से चार बार आप जिनकी आई नेचुरल करा चुके हैं, या जिन पशुओं को यदि आप जिसकी सफाई करवा लेते हैं, वेजाइनल ड्रेसिंग करवा लेते हैं, उसके बाद में यदि आप उनकी एआई व नेचुरल करवाते हैं तो उस समय भी आप ये इंजेक्शन आप अपने वेटरनेरियन से ज़रूर लगवा लेने चाहिए। आप इसे, ये ज़्यादा खर्चा नहीं है, बहुत ज़्यादा, ज़्यादा से ज़्यादा दो सौ पाँच सौ रुपये से ज़्यादा खर्चा नहीं है, पाँच सौ रुपये से ज़्यादा खर्चा आपको आएगा नहीं, लेकिन आपके पशु में इस तरह की दिक्कत देखने को मिलेगी नहीं आप अपने पशु से। लेकिन ये वेटरनेरियन से कह करके उनका ये ट्रीटमेंट ज़रूर ये इंजेक्शन लगवा लें और साथ में जो डाइट या दाना मिश्रण दे रहे हैं वह आप अपने पशु को देते रहें। तो ये वीडियो जितना हो सकता है पशुपालक है, वेटरनेरियन है, उनके साथ शेयर करें। आपको पता है कि चैनल पर इसी तरह की नॉलेज भरी वीडियो इस चैनल पर ऐसे ही मिलती रहेंगी। इसी तरह से आप मेरी वीडियो देखते रहें। थैंक्स, धन्यवाद।